आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं प्रशांत सेंगर। पहले एक अपील। कोरोना संक्रमण को देखते हुए आपसे अपील है कि किसी भी किस्म की लापरवाही न बरतें और इन आसान उपायों का पालन कर सुरक्षित रहें। मास्क लगाएँ, दो गज की सुरक्षित दूरी बनाए रखें, बार बार हाथ धोएँ और साफ सफाई रखें, साथ ही टीका भी लगवाएँ। लोगों को कोविड से संबंधित जानकारी देने और उनके मार्गदर्शन के लिए राष्ट्रीय हेल्पलाइन कार्यरत है। इसका नंबर है zero one one two three nine seven eight zero four six और वन जीरो सेवन फाइव। और अब समाचार सुनिए। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज और कल जी सेवन देशों के शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे। प्रदेश के हर क्षेत्र में गुणवत्तायुक्त शिक्षा के लिए 9200 सीएम राइज स्कूल खोले जाएँगे। राज्य में कोरोना संक्रमण की रफ्तार हुई कम, कल सिर्फ भोपाल, इंदौर और जबलपुर में मिले 10 से ज्यादा मरीज। और अनूपपुर, नरसिंहपुर और सिवनी सहित 11 जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। और अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज और कल जी सेवन देशों के शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे। वर्तमान में ब्रिटेन इस समूह का अध्यक्ष है और इस बार के शिखर सम्मेलन के लिए भारत के साथ ऑस्ट्रेलिया, दक्षिण कोरिया और दक्षिण अफ्रीका को अतिथि देशों के रूप में आमंत्रित किया गया है। इस वर्ष के शिखर सम्मेलन का विषय है बिल्ड बैक बेटर, यानी बेहतर भविष्य की तरफ। ब्रिटेन ने अध्यक्ष के तौर पर अपने कार्यकाल के दौरान चार प्राथमिकताएँ तय की हैं। इनमें भावी महामारियों से निपटने की तैयारियों के साथ कोरोना संक्रमण से उबरने में विश्व का नेतृत्व करना, खुशहाल भविष्य के लिए स्वतंत्र और निष्पक्ष व्यापार को बढ़ावा देना, जलवायु परिवर्तन की समस्या का समाधान और जैव विविधता का संरक्षण करना तथा साझा मूल्यों और मुक्त समाज का समर्थन करना है। प्रदेश के हर क्षेत्र में गुणवत्तायुक्त शिक्षा प्रदान करने के उद्देश्य से 9200 सीएम राइज स्कूल खोले जाएँगे। इन स्कूलों का मुख्य उद्देश्य बच्चों को ज्ञान, कौशल और नागरिकता के संस्कार देना है। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कल इसकी जानकारी देते हुए कहा कि इन स्कूलों का उद्देश्य भारतीय संस्कृति और संस्कारों की शिक्षा देना है। कल मंत्रालय में सीएम राइज स्कूल की विस्तृत कार्य योजना प्रस्तुत की गई। बैठक में स्कूल शिक्षा राज्य मंत्री इंदर सिंह परमार ने वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से अपनी उपस्थिति दर्ज कराई। इसमें बताया गया कि प्रदेश में जिला, विकासखंड, संकुल और ग्रामों के समूह इन चार स्तरों पर सीएम राइज स्कूल प्रस्तावित हैं। इन स्कूलों में अच्छी अधोसंरचना, हर विद्यार्थी के लिए परिवहन सुविधा, नर्सरी केजी की कक्षाएँ, शत प्रतिशत शिक्षक एवं अन्य स्टाफ, स्मार्ट क्लास एवं डिजिटल लर्निंग, सुसज्जित प्रयोगशालाएँ एवं समृद्ध पुस्तकालय, साथ ही व्यावसायिक शिक्षा और अभिभावकों की सहभागिता जैसी विशेषताएँ रहेंगी।
मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान आज सागर ज़िले के बीना में नवनिर्मित 200 ऑक्सीजन बेड वाले अस्थायी कोविड अस्पताल का शुभारंभ करेंगे। इस मौके पर केंद्रीय पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री धर्मेंद्र प्रधान भी मौजूद रहेंगे। मुख्यमंत्री आज ही सीहोर ज़िले के बुदनी में भी ऑक्सीजन युक्त 300 बेड वाले कोविड केयर सेंटर का शुभारंभ करेंगे। कोरोना की तीसरी संभावित लहर का सामना करने के लिए की जा रही तैयारियों में ये हॉस्पिटल अहम अंग होंगे। श्री चौहान ने बताया कि कोरोना की तीसरी लहर के प्रति सजग होकर राज्य सरकार ने प्रभावी कार्य योजना तैयार की है, जिसके अनुरूप सभी व्यवस्थाएँ अग्रिम रूप से सुनिश्चित की जा रही हैं। इसी क्रम में प्रदेश की स्वास्थ्य अधोसंरचनाओं को सुदृढ़ किया जा रहा है। विशेषतौर पर उन स्थानों पर अस्थायी अस्पताल निर्मित किए जा रहे हैं, जहाँ ऑक्सीजन की उपलब्धता है। इन स्थानों के दूरस्थ ग्रामीण अंचलों में होने से उस क्षेत्र की जनता को उपचार के लिए शहरों की तरफ़ नहीं आना पड़ेगा। केंद्रीय सामाजिक न्याय और निःशक्त जन कल्याण मंत्री थावरचंद गहलोत ने कल उज्जैन ज़िले के खाचरोद में विभिन्न निर्माण कार्यों का भूमि पूजन किया। श्री गहलोत ने खाचरोद के शासकीय विक्रम महाविद्यालय में विश्व बैंक परियोजना के अंतर्गत करीब सवा दो करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले अतिरिक्त कक्ष और प्रयोगशाला विस्तार के लिए भूमि पूजन किया। कल ही ग्राम बटलावदी में स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत एक करोड़ इकतीस लाख रुपए की लागत से प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र सहित विभिन्न निर्माण कार्यों का भी भूमि पूजन किया गया। कार्यक्रम में मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से शामिल हुए। वहीं कार्यक्रम की अध्यक्षता उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव ने की। कोरोना महामारी की दूसरी लहर के दौरान केंद्र सरकार की गरीब कल्याण अन्न योजना गरीबों के लिए काफ़ी मददगार साबित हो रही है। टीकमगढ़ ज़िले के अनिल अहिरवार ने आकाशवाणी से चर्चा में इसके लिए प्रधानमंत्री NARENDRAMODI का आभार जताया है।
मेरा नाम अनिल अहिरवार है। मैं ग्राम मवई का निवासी हूँ और मुझे शासन द्वारा दो माह का राशन मुफ़्त मिला हुआ है अभी और मैं जिससे मेरे परिवार का भरण पोषण हुआ है। मैं शासन की इस योजना को धन्यवाद देना चाहता हूँ और माननीय मुख्यमंत्री जी और प्रधानमंत्री जी को धन्यवाद देना चाहता हूँ कि इस संकट के काल में हमारे परिवार के लिए जो राशन मुफ़्त दिया है, इसका इसके लिए हम आभारी हैं उनका और मैं चाहता हूँ कि सदैव आप इसी प्रकार से हम लोगों की मदद करते रहें गरीबों की। धन्यवाद।
अब समाचारों में वक्त हो चला है एक ब्रेक का।
कोविड 19 से बचाव और सुरक्षित रहने के तीन उपाय। मास्क लगाएँ, दो गज दूरी है जरूरी, सुरक्षित दूरी रखें, हाथ और मुँह साफ रखें।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आप सभी का प्रादेशिक समाचारों में स्वागत है। प्रदेश में कोरोना के नए मामलों में लगातार कमी देखने को मिल रही है। यहाँ कल कोरोना के तीन सौ संतानवे नए मरीज़ सामने आए हैं। इसके बाद राज्य में संक्रमितों की कुल संख्या सात लाख सत्तासी हज़ार पाँच सौ बहत्तर हो गई है। स्वास्थ्य विभाग द्वारा कल देर शाम जारी कोरोना से संबंधित हेल्थ बुलेटिन में बताया गया है कि नए मामलों में इंदौर, भोपाल और जबलपुर के अलावा सभी जिलों में दस से कम नए मरीज़ मिले हैं, जबकि राज्य के तीन ज़िले ऐसे भी हैं जहाँ कोई नया प्रकरण सामने नहीं आया है। बुलेटिन के अनुसार राज्य में अब तक सात लाख तिहत्तर हज़ार छह सौ पंद्रह मरीज़ कोरोना को मात देकर अपने घर पहुँच चुके हैं।
इनमें 1240 मरीज कल स्वस्थ हुए। अब यहाँ कोरोना के सक्रिय प्रकरण पाँच हजार चार सौ सैंतालीस हैं। उज्जैन से हमारे संवाददाता ने बताया है कि जिले में कल कोरोना संक्रमण से मात्र पाँच व्यक्ति संक्रमित पाए गए हैं। उधर धार जिले में एक्टिव मरीजों की संख्या लगातार कम हो रही है। कल यहाँ चार नए मरीज मिले हैं, जबकि दस रोगी ठीक हुए हैं। अब यहाँ अट्ठावन सक्रिय प्रकरण बाकी रह गए हैं। बालाघाट में एक सैंपल कोरोना पॉजिटिव आया है, जबकि बारह मरीजों को डिस्चार्ज किया गया है। जिले में एक्टिव मरीजों की संख्या केवल साठ रह गई है। उधर बैतूल जिले में कल उन्नीस मरीज स्वस्थ हुए हैं। छिंदवाड़ा जिले में भी कोरोना संक्रमण की रफ्तार लगातार धीमी पड़ रही है। यहाँ कल चार नए व्यक्ति स्वस्थ हुए हैं, जबकि चार व्यक्तियों की रिपोर्ट पॉजिटिव प्राप्त हुई है। इसी तरह देवास जिले में कोरोना संक्रमित एक्टिव मरीजों में लगातार कमी आ रही है। जिले में अब सिर्फ तीस एक्टिव कोरोना संक्रमित मरीज मौजूद हैं। जिले में कल पाँच व्यक्ति कोरोना संक्रमण से मुक्त हुए। प्रदेश के ग्वालियर में कल दो और सतना तथा अनूपपुर में तीन तीन नए मरीजों का पता चला है। जबलपुर में ग्यारहवीं, बारहवीं और स्नातक प्रथम वर्ष के बच्चों का एक समूह आपदा की इस घड़ी में जरूरतमंदों की जरूरत पूरी कर मानवता का परिचय दे रहा है। स्कूल और कॉलेजों के बच्चों के इस समूह का नाम फीडिंग INDIA है। समूह के शहर प्रमुख सूर्यांश करे के मुताबिक उनके समूह द्वारा लॉकडाउन के दौरान जहां गरीब जरूरतमंदों की मदद की गई, वहीं ग्राम बिलखिरवा सूरतलाई में 300 गरीब परिवारों को एक सप्ताह के लिए राशन भी उपलब्ध कराया गया। समूह के सदस्य अपने स्वजन, रिश्तेदारों के अलावा मित्रों के सहयोग से पीड़ित मानवता की सेवा में जुटे हैं। प्रदेश में मानसून ने समय से पहले दस्तक दे दी है। इस बार मानसून अरब सागर की तरफ से आया है। मौसम विभाग ने बताया कि बड़वानी, खंडवा, खरगोन, बैतूल, बुरहानपुर और सिवनी से होकर मानसून राज्य में आ चुका है। मौसम विभाग ने 20 जून तक इसके पूरे प्रदेश में सक्रिय होने की संभावना जताई है। विभाग ने अगले 48 घंटों में प्रदेश के जबलपुर, शहडोल, भोपाल, उज्जैन, सागर और ग्वालियर चंबल संभागों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। विभाग ने अनूपपुर, नरसिंहपुर, छिंदवाड़ा, बालाघाट, सिवनी, मंडला, सीहोर, बैतूल और देवास जिलों में भारी बारिश की संभावना भी जताई है। वहीं भोपाल, इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, उज्जैन, विदिशा, राजगढ़, हरदा, रतलाम, रीवा और शहडोल जिलों में गरज चमक के साथ बारिश के आसार व्यक्त किए हैं। छिंदवाड़ा से हमारे संवाददाता ने बताया है कि मानसून की आमद के साथ ही वहां कल से ही रुक रुक कर जिले के विभिन्न विकास खंडों में बारिश का दौर जारी है। और अंत में इस बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। प्रधानमंत्री NARENDRAMODI आज और कल जी सेवन देशों के शिखर सम्मेलन में शामिल होंगे। प्रदेश के हर क्षेत्र में गुणवत्ता युक्त शिक्षा के लिए 9200 सीएम राइज स्कूल खोले जाएंगे। राज्य में कोरोना संक्रमण की रफ्तार हुई कम, कल सिर्फ भोपाल, इंदौर और जबलपुर में मिले दस से ज्यादा मरीज। और अनूपपुर, नरसिंहपुर और सिवनी सहित ग्यारह जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। इस बुलेटिन के अंत में एक अपील, हमेशा ध्यान रखें, मास्क और दो गज की दूरी, हाथ धोना भी है जरूरी। नमस्कार।